तो हेलो भाइयों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel fantasy legend Akhada में। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे ग्रीस और स्पेन के बीच खेले जाने वाले दोस्तों आज के ECC championship T ten match के बारे में, जो कि दोस्तों चैंपियनशिप टी टेन का मैच नंबर तीसरा खेला जाएगा। तो इस वीडियो में आप लोग को मैं पूरी इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश करूंगा। बात करेंगे दोस्तों उन सभी इंपॉर्टेंट प्लेयर्स के बारे में जिन्हें आपको अपनी टीम में लेना है, और बात करेंगे दोस्तों आपके इंपॉर्टेंट कैप्टन और वाइस कैप्टन के बारे में जिसे आपको अपनी टीम में करके चलना है दोस्तों। तो वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखना। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, और अभी तक आप लोगों ने टेलीग्राम को नहीं जोड़ा, नहीं ज्वाइन किया है तो बिल्कुल आप सभी टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना। टेलीग्राम पे आपको बहुत सारे अपडेट मिलते हैं, जैसे कि टॉस एंड लाइनअप के आपको अपडेट सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ यही होता है जो आपको मिल जाता है। साथ ही दोस्तों यहाँ पे दोस्तों आपको बहुत सारी चीज़ें कैप्टन वाइस कैप्टन से रिलेटेड और भी यहाँ पे दोस्तों आप लोग को इम्पोर्टेंट, जैसे कोई भी प्लेयर न्यू प्लेयर्स खेले तो दोस्तों उन प्लेयर्स के आपको स्टेट्स भी प्रोवाइड कर दिया जाता है। बहुत सारी चीज़ें आपको मिलेगी टेलीग्राम पे। अगर आप पर्सनली ज्वाइन होना चाहते हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन दोनों जगह दे दिया हूँ टेलीग्राम का, आप लोग ज़रूर से टेलीग्राम पे आ जाइएगा। चलिए दोस्तों बात करें मैच के बारे में। तो दोस्तों मैच नंबर तीसरा इस E C C championship T ten का ग्रीस GRE और स्पेन SPA के बीच खेला जाएगा। साढ़े सात बजे मैच स्टार्ट होगा। सेम वेन्यू करदमा ओवल पे मैच रहेगा दोस्तों। पिच रिपोर्ट की बात करूं तो एक बैलेंस सरफेस ही देखने को मिलेगा। लास्ट फाइव मैचेस की बात करें तो स्पेन की टीम लास्ट पाँच मैच पाँच मैचेस में से दोस्तों एक ही मैच विन की है और चार मैच लॉस करके आ रही है। बाकी दोस्तों स्पेन की टीम काफ़ी स्ट्रांग है, इस चीज़ को आप लोग ध्यान देना। ग्रीस की जो टीम है लास्ट तीन मैचेस के लिए अपना, जिसमें दोस्तों दो मैच लॉस है, एक मैच विन है, तो लगभग इसका भी ठीक ठाक ही अभी तक परफॉर्म रहा है। Head to head record available नहीं है दोनों टीमों का अभी तक। अस्सी से एक सौ बीस के बीच में एवरेज स्कोर आपको देखने को मिलेगा। बात करें दोस्तों टीम ग्रीस के प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन के बारे में, तो दोस्तों ग्रीस की प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन ये हो सकती है कि सिनैन खान और दोस्तों काशी रामिन आपको मोस्ट प्रोबेबली ओपन करते हुए दिखेंगे। सिनैन खान का देख सकते हैं दोस्तों टी टेन के बीस मैच में तीन सौ चौवन रन, सत्ताईस का एवरेज है, नौ विकेट है, उनतीस ओवर डाल के। तो बैटिंग इसका काफ़ी अच्छा है, बॉलिंग थोड़ा कम कराता है, लेकिन दोस्तों ओवरऑल एक अच्छा पिक रहेगा, टीम में लेकर के चल सकते हो। काशी रामिन टी टेन का देखो आठ मैच खेला है जिसमें दो सौ आठ रन है, तीस का एवरेज है इसका, नौ विकेटें इसके नाम है, चौदह ओवर डाल के। तो दोस्तों मेरे ख्याल से इसको दो ओवर का बॉलिंग मिलना भी चाहिए। साथ ही दोस्तों आपको ओपनिंग पे आकर के बैटिंग देगा तो ये इंपॉर्टेंट हो जाएगा आपके लिए, ठीक है। लेफ्ट आर्म स्लो बॉलिंग कराता है और लेफ्ट आर्म स्लोअर को थोड़ा सा हेल्प रहता ही है, ठीक है, हर जगह, तो इम्पोर्टेंट बनेगा। और अमृत सिंह महमी है, देखो टी टेन के अभी तक दोस्तों ये बीस मैचेस खेला है जिसमें दो सौ चार रन, पंद्रह का एवरेज, छः विकेट इसका पंद्रह ओवर डाल के, तो उतना अच्छा खासा रिकॉर्ड नहीं है, एक एवरेज प्लेयर है जिसे चाहो तो लेकर के चल सकते हो, क्योंकि ये कभी-कभी आपको बॉलिंग भी करा करके दे सकता है। तो अभी के लिए मैं इसको प्रेफर नहीं कर रहा हूँ दोस्तों, ठीक है। उसके बाद देखेंगे आपको एलेक्सिस, एलेक्सिस का देख सकते हैं टी टेन के बारह मैच में सतहत्तर रन, आठ का एवरेज है, रिकॉर्ड उतना अच्छा खासा नहीं है तो मैं इसको सजेस्ट नहीं करूँगा।
असलम मोहम्मद टी टेन के बत्तीस मैच में दोस्तों चार सौ बीस रन, बीस का एवरेज है, इक्कीस विकेटें इसके नाम है, चालीस ओवर डाल के। तो ये बंदा क्या है कि दो ओवर की बॉलिंग आपको कराता हुआ दिख सकता है। कभी कभी ये विकेट कीपिंग भी कराता है दोस्तों, ठीक है, इस चीज़ को आप लोग ध्यान देना। और जब ये विकेट कीपिंग कराता है ना तो आपके लिए बॉलिंग नहीं कराएगा, इस चीज़ को भी माइंड में रखना। जॉर्ज ग्लैनिस है, left arm orthodox bowler, T ten के छब्बीस मैच में एक सौ चौंतीस रन, दस का एवरेज है और बाईस विकेटें इसके नाम है, छियालीस ओवर डाल के। प्लेयर बढ़िया है, दो ओवर की बॉलिंग करता है, हर मैच में लगभग दो ओवर की बॉलिंग करता हुआ दिखेगा आपको। बिल्कुल टीम में लेकर के चलेंगे दोस्तों, इंपॉर्टेंट रहेगा। अली मुआज़ हैं, टी टेन के चौदह मैच में एक सौ सतहत्तर रन, तेरह का एवरेज है, चार विकेटें इसके नाम, दस ओवर डाल के। एक एवरेज प्लेयर लगा मुझे, ड्रॉप करना चाहो तो ड्रॉप करके चल सकते हो इसको। उसके बाद दिखेंगे आपको आ, सी बागडोनस। सी बागडोनस का देख सकते हो यहाँ पे टी टेन के बीस मैच में पैंतालीस रन है, छः का एवरेज है, तो रिकॉर्ड ख़राब है इसका, उतना अच्छा खासा नहीं है। बैटिंग भी आने के चांसेस बहुत कम रहेंगे, तो इसको ड्रॉप करके चलना पड़ेगा। एंड्रिस गैंग गेस्ट गेस्ट्रोटस है, एंड्रिस का देख सकते हो टी टेन के दस मैच में तिहत्तर रन, बारह का एवरेज, बैटिंग डाउन रहेगा, ड्रॉप करके चलूँगा इसको मैं। असरार अहमद टी टेन के छब्बीस मैच में उनतीस विकेट इसके नाम है, ठीक है, एक अच्छा खासा रिकॉर्ड रखता है ये प्लेयर और काफ़ी अच्छा बॉलिंग करता है, दो ओवर की बॉलिंग करना चाहिए टीम के लिए, बिल्कुल खेलेगा तो टीम में लेकर के चलेंगे दोस्तों। क्रिस्टोज हैं, टी टेन के सात मैच में जीरो रन है, बैटिंग आने का बहुत कम चांसेस हैं, तो इसको मैं प्रीफर नहीं करूँगा अभी के लिए। ग्रीस की टीम से आप ले लेना सिनैन खान को, कासिर आमीन है, इनको ट्राई करके चलेंगे। और यहाँ से दोस्तों अमरप्रीत सिंह है, इसको लेकर के चलना। असलम मोहम्मद इंपॉर्टेंट रहेंगे, जॉर्जेस ग्लैनिस आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, इनको ट्राई करके चल सकते हो। बाकी दोस्तों यहाँ से असरार अहमद जैसे प्लेयर्स को ले सकते हो, अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करे तो इनको प्रीफर दे देना। बाकी इनके बेंच में भी दोस्तों थॉमस जटोस हैं और जियोरियस जियोरियस हैं, जिनका रिकॉर्ड मेरे पास है नौ मैच का बत्तीस रन, चार का एवरेज है इसका, तो उतना अच्छा खासा रिकॉर्ड नहीं लगा मुझे। मोहम्मद गुल नवाज़ हैं, इनका भी रिकॉर्ड देखो नौ चार मैच तीन विकेट इसके नाम है, ठीक है, तो उतना अच्छा खासा इसका भी रिकॉर्ड नहीं है। स्टार्टिंग के ओवर की बात करूं तो असरार अहमद हैं, सिनैन खान है। डेथ ओवर्स की बात करूं तो असरार अहमद हैं और दोस्तों यहाँ पे जियोरियस ग्लैनिस आपको डेथ के ओवर्स में बॉलिंग करते दिखेंगे। आगे बात करें दोस्तों टीम स्पेन के प्रोबल प्लेइंग इलेवन के बारे में, तो दोस्तों स्पेन की टीम से मोहम्मद बाबर हैं और हमजा सलीम दार हैं, ये दोनों आपको मोस्ट प्रोबेबली ओपन करते दिखेंगे, ठीक है। मोहम्मद बाबर दोस्तों आपको दो ओवर की बॉलिंग भी करा करके दे सकता है, इंपॉर्टेंट रहेगा। टी टेन के पचपन मैच में दोस्तों नौ सौ इक्यावन रन, तेईस का एवरेज है, बयालीस विकेट है, अठहत्तर ओवर डाल के। दो हज़ार तेईस के अंदर दोस्तों तीन मैच खेला है जिसमें पचास रन सोलह का एवरेज से एक विकेट है, पाँच ओवर डाल के, तो लगभग दो ओवर की बॉलिंग आपको कराता हुआ दिखेगा। टीम में लेकर के चलेंगे, कैप्टन वाइस कैप्टन भी करके चल सकते हो इस प्लेयर को। हमजा सलीम दार हैं, टी टेन के बयानवे मैच में दो हज़ार पाँच रन सत्ताईस का एवरेज है, पैंसठ विकेट इसके नाम है। 2022 के अंदर दोस्तों चौंतीस मैच में सात सौ छियालीस रन, अट्ठाईस का एवरेज था और तेईस विकेट इक्यावन ओवर डाल के। तो ये खेलेगा तो दो ओवर की बॉलिंग बिल्कुल कराएगा आपके लिए, बिल्कुल टीम में लेकर के चलेंगे, प्लेयर इंपॉर्टेंट रहेगा दोस्तों, ठीक है। उसके बाद दिखेंगे आपको डियोल केले। डियोल केले दोस्तों कभी कभी ओपन भी कराता है और कभी कभी दोस्तों वन डाउन पर बैटिंग करने आता है। टी टेन के अट्ठाईस मैच में दो सौ उनहत्तर रन, पैंतालीस का एवरेज है, जीरो विकेट है और 2023 के अंदर सात मैच में दो सौ अट्ठाईस रन, सत्तावन का एवरेज। तो इस एवरेज को आप लोग ध्यान में रखते हुए इसको बिल्कुल टीम में लेकर के चलो। वाइस कैप्टनसी वगैरह भी देना चाहो तो इसको ट्राई कर सकते हो। बाबर खान है दोस्तों, पैंतालीस मैच टी टेन का, जिसमें एक हज़ार दो सौ रन, उनतीस का एवरेज है, चार विकेटें इसके नाम है। तो रिकॉर्ड तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा, सोलह मैच इसके अंदर 2022 में दोस्तों पाँच सौ उन्नीस रन, चौंतीस का एवरेज है। तो रिकॉर्ड काफ़ी बढ़िया है। खेलेगा तो दोस्तों वन डाउन टू डाउन पर बैटिंग करेगा और एक हार्ड हिटर प्लेयर है, ट्राई कर सकते हैं इसको टीम में। यासिर अली हैं, एक से दो ओवर की बॉलिंग आपको कराता हुआ दिखेगा। टी टेन के चौरासी मैच में एक हज़ार दो हज़ार एक सौ चौरानवे रन है और तैंतीस का एवरेज है, सैंतालीस विकेट इसके नाम है। 2022 के अंदर इकतीस मैच में आठ सौ चौंतीस रन, छत्तीस का एवरेज है, बीस विकेट है, छत्तीस ओवर डाल के। तो दोस्तों बैटिंग बॉलिंग दोनों से अच्छा कर लेता है और कभी-कभी एक आध ओवर की बॉलिंग एक करा लेता है। तो बिल्कुल टीम में ट्राई करना चाहो तो लेकर के चल सकते हो। आवेश अहमद हैं, टी टेन के देखो एक सौ दो मैच में दो हज़ार एक सौ इकतीस रन, चौबीस का एवरेज है और बॉलिंग नहीं कराता ये, विकेट कीपिंग कभी-कभी कराता हुआ दिखेगा आपको। बाकी दोस्तों अभी के लिए तो मेरे लिए इंपॉर्टेंट ही रहेंगे क्योंकि इनका स्टेट्स काफ़ी अच्छा लगा मुझे और अच्छा खासा रिकॉर्ड भी है इनका। मोहम्मद ईशान है, बैटिंग थोड़ा डाउन रहता है अभी इनका। टी टेन के एक सौ एक मैच में दोस्तों दो हज़ार दो सौ सोलह रन, उनतीस का एवरेज है, ठीक है। 2023 के अंदर सात मैच में सतासी रन, चौदह का एवरेज है, तो उतना अच्छा खासा रिकॉर्ड नहीं है 2023 के अंदर। बाकी दोस्तों टी टेन का रिकॉर्ड इनका काफ़ी ज़बरदस्त है। उसके बाद दिखेंगे आपको लॉन बर्न्स। लॉन बर्न्स का देख सकते हो टी टेन के तीस मैच में चार सौ अंठानवे रन, बीस का एवरेज है, तेईस विकेट है, सैंतालीस ओवर डाल के। 2023 के अंदर में बारह मैच में दोस्तों एक सौ सड़सठ रन, अठारह का एवरेज है, आठ विकेट, इक्कीस ओवर डाल के। तो रिकॉर्ड ठीक ठाक है, दो ओवर की बॉलिंग करा सकता है, खेलेगा तो ट्राई करके चल सकते हो। आमिर हमजा हैं, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स प्लेयर, अट्ठाईस मैच में दोस्तों एक सौ अंठानवे रन, तेईस विकेटें इसके नाम है। 2022 के अंदर तेरह मैच में दोस्तों एक सौ छत्तीस रन, आठ विकेट है, चौबीस ओवर डाल के। तो ट्राई करना चाहो तो ट्राई करके चल सकते हो, टीम में एक इंपॉर्टेंट ऑप्शन रहेगा। हसन अली टी टेन के दोस्तों दस मैच में आठ विकेट इसके नाम है। 2022 के अंदर चार मैच में पाँच विकेट का रिकॉर्ड रखा है। तो प्लेयर बढ़िया है, एक से दो ओवर की बॉलिंग आपको बिल्कुल कराता हुआ दिखेगा हसन अली। टीम में ट्राई कर सकते हो, लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलिंग करेगा, ठीक है। मोहम्मद आतिफ हैं, लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलिंग ये भी करता है। संतानवे टी टेन मैच में दोस्तों एक सौ साठ रन, बयानवे विकेट इसके नाम है। 2023 के अंदर दोस्तों सात मैच में छः विकेट का रिकॉर्ड है, चौदह ओवर डाल के। तो ये प्लेयर मुझे काफ़ी शानदार लगा, टीम में ट्राई करके चल सकते हो मोहम्मद आतिफ को। अभी के लिए जो यहाँ से इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे स्पेन से, स्पेन से मोहम्मद बाबर, हमजा सलीमदार, डोयल केले, ठीक है। और यासिर अली या फिर बाबर खान, इन दोनों में से किसी एक प्लेयर को आप लोग लेकर के चलना अपने अकॉर्डिंग। नीचे से दोस्तों आपके लिए जो इम्पोर्टेंट रहेगा आमिर हमज़ा लेकर के चलना, हसन अली हैं, मोहम्मद आतिफ, तो ये प्लेयर्स जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। इनके बेंच प्लेयर की बात करें तो इनके बेंच में जितने भी प्लेयर्स हैं इनके रिकॉर्ड एक बार आप लोग देख लीजिए। यहाँ पे सभी प्लेयर्स के रिकॉर्ड मैंने लिख के रखे हैं, इनमें से कोई भी खेलेगा तो आपको अपडेट भी कर दूंगा टेलीग्राम पे। स्टार्टिंग के ओवर की बात करूँ तो मोहम्मद आतिफ हैं, हसन अली हैं, जो कि दोस्तों स्टार्टिंग के ओवर में बॉलिंग करते दिखेंगे। डेथ ओवर्स में दोस्तों मोहम्मद आतिफ हैं, हमज़ा सलीमदार हैं, ये दोस्तों आपको डेथ ओवर्स में बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। तो ये तो हो गया दोस्तों ओवरऑल प्लेयर के स्टेट्स के बारे में। बात करें एक डेमो टीम की तो दोस्तों यहाँ विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको दिखेंगे मोहम्मद ईशान और यहाँ पे आवेश अहमद। तो दोस्तों आवेश अहमद ज़्यादा इंपॉर्टेंट लग रहे हैं और मोलोनरिस अगर खेलेगा तो दोस्तों इसको भी लेकर के चल सकते हो, लेकिन अभी के लिए मैं आवेश अहमद को प्रीफर कर रहा हूँ क्योंकि विकेट कीपिंग करा रहा है और वहाँ से आपको पॉइंट दे सकता है। ईशान की बैटिंग बहुत डाउन है दोस्तों, तो बैटिंग आने के चांसेस थोड़े कम रहेंगे। बैटिंग सेक्शन की तरफ आएँ तो यहाँ से दोस्तों आपके लिए ए सिंह इंपॉर्टेंट है, इनको लेकर के चलना ही है। और नीचे से दोस्तों कैले को लेकर के चलेंगे, ये ओपनिंग पे आएंगे, साथ ही दोस्तों आपको हार्ड हिटिंग देंगे, ठीक है। बाबर खान दोस्तों वन डाउन पे बैटिंग करने आएगा तो इसको ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। बाकी दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन से हमजा सलीमदार हैं, मोहम्मद बाबर हैं, इनको लेकर के चलना है। और काशी रामीन एक अच्छा ऑप्शन हो जाएंगे, बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे दोस्तों, मैंने आपको बताया था स्टेट्स में, ठीक है। और यहाँ से असलम मोहम्मद और यहाँ से दोस्तों आप ले सकते हो बगडोनस को ले सकते हो, लेने के लिए काफ़ी अच्छा प्लेयर है ये भी, लेकिन अभी के लिए मैं दोस्तों इसको इग्नोर करके आ जाता हूँ बॉलिंग सेक्शन में। असरार अहमद है, मोहम्मद आतिफ हैं, तो ये प्लेयर्स तो मेरी टीम में रहेंगे। ग्लैनिस को टीम में लेकर के चलूँगा, सिनेन खान को लेकर के चलूँगा, इंपॉर्टेंट रहेगा दोस्तों। तो ये मेरी डेमो टीम है इस मैच की। बाकी आपके पास और भी ऑप्शन है, यहाँ पे देख सकते हो ए हमज़ा है, हसन अली हैं, तो ये प्लेयर्स भी काफ़ी अच्छे हैं, तो इनको भी आप अपनी टीम में चाहो तो किसी प्लेयर को इधर से ड्रॉप करके आप ले सकते हो, लेना चाहो तो। जैसे कि ए सिंह को ड्रॉप कर दिए और यहाँ से दोस्तों प्लेयर्स ले लिया आप, ठीक है। तो ये भी कर सकते हो आप, तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए। तो ये मेरी दोस्तों डेमो टीम है इस मैच की। बाकी जो मेरी फाइनल टीम रहेगी ना वो दूंगा मैं टेलीग्राम चैनल पे आफ्टर टॉस, ठीक है, विद कैप्टन वाइस कैप्टन। यहाँ पे लेकिन मैं मार्क कर दूँ कैप्टन वाइस कैप्टन तो हमजा सलीम दार हैं, मोहम्मद बाबर हैं, असलम मोहम्मद हैं दोस्तों, ठीक है, डी कैले हैं, इनको भी कर सकते हो, सी वी सी आप करना चाहो तो। बाकी दोस्तों मेरी final team captain vice captain के साथ तो मैं दूंगा टेलीग्राम चैनल पे, तो टेलीग्राम को जाइए ज्वाइन कीजिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके रखो। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.